दोस्तों, पिछले एक महीने में हमने पंजाब में तीन बड़ी वारदातें होते हुए देखी। सबसे पहले हमने देखा कि अप्रैल के एंड में पंजाब के पटियाला शहर में Communal Violence यानी कि सांप्रदायिक हिंसा होती है, जहां एक तरफ एक हिंदू संगठन था, एक तरफ सिख संगठन था, दोनों में आपस में क्लैशेस होते हैं और माहौल बिगड़ता है। उसके बाद हमने देखा कि मई के महीने में punjab police की इंटेलिजेंस विंग की जो हेडक्वार्टर्स बिल्डिंग है उस पे आरपीजी से हमला होता है, यानी कि रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड से हमला होता है। इसमें दो बातें खास ध्यान देने की हैं। पहली बात तो ये कि आरपीजी का इस्तेमाल पंजाब में पहली बार हुआ किसी आतंकी संगठन के द्वारा हमला करने के लिए, और दूसरी बात ये कि किसी आम सरकारी बिल्डिंग पर हमला नहीं हुआ, एक ऐसा डिपार्टमेंट जिसका काम ही यही है कि हमला होने से पहले वो हमला रोक दे, उन्हीं की बिल्डिंग पर हमला हो जाता है। ये punjab police की, पंजाब की इंटेलिजेंस विंग की एक मॉकरी हुई, एक मजाक उड़ाया गया आतंकियों के द्वारा। और तीसरा हमने देखा कल, जहां इंटर गैंग राइवलरी का नतीजा एक बहुत ही बड़े पंजाबी सिंगर जो कि पॉलिटिक्स में भी आ चुके हैं, उन्हें सरेआम दिन दिहाड़े गोलियों से भूनकर मार दिया गया। ये तीनों जो घटनाएं हुई हैं, इन तीनों घटनाओं ने पंजाब के लोगों के मन में तीन दबे हुए जो सबसे बड़े डर थे उन्हें जिंदा कर दिया है। कौन से ऐसे डर हैं जो कि पंजाब के लोगों को सता रहे हैं, चलिए देखते हैं। सबसे बड़ा जो यहाँ पर डर है वो है मिलिटेंसी का, क्योंकि पंजाब उस दौर से गुजर चुका है जहां लगभग 10 साल से ज़्यादा समय के लिए पंजाब को जलना पड़ा था। लाखों लोग यहां बेघर हुए, हजारों मारे जाते हैं। उसके बाद हमें कम्युनल क्लैशेस यानी कि सांप्रदायिक हिंसा का एक डर सताता है, क्योंकि हम जानते हैं कि पंजाब में कई सारे उतार चढ़ाव आए मिलिटेंसी के दौर के दौरान जो हमें कम्युनल क्लैशेस देखने को मिले, लेकिन उसके बाद कई सारे उतार चढ़ाव आए, पंजाब सौहार्द से रह रहा है, लेकिन अब वो भी माहौल बिगड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और तीसरा वो है गैंग्स राइवलरीज। देखिए, ये जो गैंग्स है ना, ये जो माफियाज हैं, ये ज़्यादा पुराना फिनोमिना नहीं है। पिछले 10 से 15 साल में ये अपने पांव पसारने इन्होंने शुरू किए हैं और आम जनता इनकी विक्टिम है। कोई अपना बिजनेस नहीं कर पा रहा है, कोई अपना काम नहीं चला पा रहा है। आपको नहीं पता है कि कब आप पे हमला हो जाए, कब आपसे फिरौती मांग ली जाए, कब आपकी गाड़ी लूट ली जाए। और आपस में ये जो इंटर गैंग राइवलरीज होती हैं, इसका भी जो नतीजा है वो पंजाब के लोगों को भुगतना पड़ता है। ऐसे में सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि क्या पंजाब एक Failing स्टेट बनता जा रहा है, क्या अपने डाउनफॉल की तरफ पंजाब बढ़ चुका है? आज इसी सवाल का जवाब हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba and अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो study iq की इस फ्लैश सेल का फ़ायदा उठा सकते हैं।
देखिए, ये तीन समस्याएं ही अपने आप पे इंडिपेंडेंटली पंजाब को सता रही हैं ऐसा नहीं है। इनके साथ भी जो और कई सारे फैक्टर्स हैं जो इन समस्याओं को बड़ा कर देते हैं, उन फैक्टर्स को भी हमारे लिए यहाँ जानना ज़रूरी है। सबसे जो बड़ा फैक्टर है, जो पंजाब के यूथ के लिए सबसे बड़ी यहाँ पे समस्या है, जो पंजाब के लोगों के लिए सबसे बड़ी समस्या है, वो है पंजाब की ड्रग्स प्रॉब्लम। अक्सर ये कहा जाता है that Punjab is not that an easy state to govern, और उसका जो सबसे बड़ा कारण है वो है हमारा पड़ोसी मुल्क, जो हमेशा हमारे पंजाब में इंटरफेयर करने की कोशिश करता है। और पंजाब में जो उनकी आईएसआई है, उनकी जो मिलिट्री है, वो अक्सर यहाँ पर सेसेशनिस्ट मूवमेंट्स को रिवाइव करने की कोशिश करते हैं। तो उन उनकी तरफ से एक एक्टिव सपोर्ट आता है। और ड्रग ट्रैफिकिंग की भी जो समस्या है वो एक बहुत बड़ा कारण पाकिस्तान उसमें बना हुआ है। दूसरी बात ये कि जो हमारी यहाँ पर प्रमोशन ऑफ गन कल्चर है, जैसे आप सब लोग जानते ही हैं कि पंजाब में जो म्यूजिक बनता है, पंजाब में जो मूवीज बनती हैं, उसमें अधिकतम मूवीज में, अधिकतम गानों में गन कल्चर को, गैंग कल्चर को प्रमोट किया जाता है। I belong to Punjab, मुझे इतना आइडिया तो हो गया है मेरे यूथ में कि भाई किस तरह से मेरे आसपास के लोग अभी वो टेंथ ट्वेल्थ कर रहे होते हैं और उनको मन में ख्याल आना शुरू हो जाता है कि ये गन तो हाथ में होनी चाहिए, गैंग्स बनाना शुरू कर देते हैं। और ये मैंने अपने आप भी होते हुए देखा है। उसके बाद एक पॉलिटिकल विल की कमी होने के कारण भी ये जो समस्या है ये बहुत बड़ी हो जाती है। इंटेलिजेंस विंग का फेलियर होना, इंटेलिजेंस एजेंसीज का फेलियर होना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है। और ये जितनी भी समस्याएं हैं ये आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, ये अलग नहीं काम करती हैं। आप देखते हैं कि गैंगस्टर्स सपोर्ट करते हैं सेसेशनिस्ट मूवमेंट्स को, इधर से जो ड्रग्स की मनी आती है उससे वो हथियार खरीदते हैं। तो ये आपस में जो प्रॉब्लम्स है ना, ये इंटरकनेक्टेड हैं। कोई एक प्रॉब्लम यहाँ पर हम अलग नहीं खत्म कर सकते, हमें सभी प्रॉब्लम्स को टारगेट करना होगा। चलिए सबसे पहले अब बात करते हैं गैंग्स ऑफ पंजाब की। देखिए, गैंग्स ऑफ पंजाब की जब हम बात करते हैं तो जैसे कि मैंने कहा कि पिछले 10 से 15 साल में ही ये जो कल्चर है ये पनपना शुरू हुआ, अपने पांव पसारने शुरू किए हैं इस कल्चर ने। और ये पंजाब के अलग अलग हिस्सों में ये सभी गैंग्स बसे हुए हैं। अब लड़ाई इनमें क्या आती है, जो इंटर गैंग राइवलरीज हैं वो क्यों हैं? क्योंकि हर गैंग अपना वर्चस्व बढ़ाना चाहता है, हर गैंग अपना एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ाना चाहता है। क्या ये आम जनता को भी परेशान करते हैं? तो डेफिनेटली करते हैं। हमें देखने को मिलता है कि ये इस तरह की सभी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहते हैं जहां पर एक्सटॉर्शन, रैंसम, हाईवे रोबरीज हो गया यानी कि लूटपाट हो गया हाईवे पे, किडनैपिंग हो गया, एटीएम को लूटना हो गया, देन प्रॉपर्टी को गबन करना, ग्रैबिंग करना प्रॉपर्टी की, मर्डर्स हो गया, कॉन्ट्रैक्ट किलिंग्स हो गया, ये सभी एक्टिविटीज में ये शामिल पाए जाते हैं।
उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि यूथ का एक बहुत बड़ा कनेक्शन है गैंग्स के साथ। मैंने जैसे कि अभी आपको बताया कि पंजाब का यूथ फैसिनेटेड है, they want to join gangs, उन्हें ऐसा गैंग्स बुरा नहीं लग रहा है, दे वांट टू, बिकॉज क्यों? कारण है उसका, सबसे बड़ा कारण है कि उनका जो मीडिया है, हमारे जो गाने हैं, हमारी जो मूवीज हैं, वो गन कल्चर और गैंग कल्चर को बहुत ही शानदार दिखाते हैं, वो बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं। उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि एक punjab police के एक आईपीएस ऑफिसर ने ये कुछ बातें कही, तो मैं आपके लिए लेकर आया। उन्होंने कहा कि Punjab gangsters are not frustrated jobless youth. ऐसा नहीं है कि पंजाब में जो गैंगस्टर बन रहा है वो ऐसा यूथ है जो कि फ्रस्ट्रेटेड है अपनी ज़िंदगी से, जिनके पास काम धंधा नहीं है वो जाकर, ऐसा नहीं है। पंजाब में जो अच्छी बैकग्राउंड से आते हैं, यानी कि जो मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, जो फार्मिंग फैमिली से आते हैं, वो अपना सारा करियर छोड़कर गैंगस्टर्स बन रहे हैं। इनफैक्ट आप देखेंगे कि गैंग्स का स्पोर्ट्स के साथ वहां पर काफ़ी ज़्यादा जो है इन्फ्लुएंस एक दूसरे में है। हम देखते हैं कि कई सारे जो स्पोर्ट्स पर्सन हैं वो अपना स्पोर्ट्स करियर छोड़कर गैंग्स का हिस्सा बन जाते हैं। इनफैक्ट आप देखेंगे कि इंटर गैंग राइवलरीज में कई सारे स्पोर्ट्स पर्सन मार दिए जाते हैं। आप भी पिछले अगर एक महीने का ही डेटा उठाकर देखेंगे तो आप देखेंगे कि कई सारे कबड्डी प्लेयर्स को एलिमिनेट कर दिया गया because of this inter gang rivalries. उसके बाद इन्होंने एक बात और सही कही कि भाई ये सब आखिर यूथ कर क्यों रहा है। सबसे बड़ी जो यहाँ पर फैक्टर्स हैं उनमें सबसे पहला फैक्टर है lust for quick money. So एक इजी मनी, क्विक मनी कमाने के लिए एक तो यहाँ पर ये हो रहा है, पावर को बढ़ाने के लिए, अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए ये सब काम किया जा रहा है। And love for sophisticated weapons, again ये लव पैदा कहां से हो रहा है? लव फॉर सोफिस्टिकेटेड वेपन्स कहां से हो रहा है? आप गाने सुनिए एक बार। उसके बाद है जी flashy lifestyle and big car attracts them, बड़ी बड़ी कारें होना, फ्लैशी लाइफस्टाइल होना। एंड आप देखिए ये सारा जो है ना, ये हमारे प्रमोशन बहुत ज़्यादा हो रहा है इसका, सोसाइटी में इसी चीज़ को प्रमोट किया जा रहा है, इस चीज़ को आइडियलाइज कर दिया है कि आपके पास बड़ी गाड़ी है, वाह, आपके महंगे कपड़े हैं, बहुत अच्छी बात है। तो ये सारी चीज़ों के कारण जो है एक अर्ली एज पे ही यूथ जो है वो गैंगस्टर बनने का सपना देखना शुरू कर देता है। ये एक समस्या थी। अब हम बात करते हैं दूसरी समस्या की, that is insurgency in Punjab. हमने देखा कि 1980 से लेकर 1980 के दशक से लेकर 1990 के जो दशक था उसमें पंजाब जला है, हजारों यूथ की जान गई है, हजारों लोग बेघर हुए हैं, हजारों लोगों को पंजाब छोड़ना पड़ा है, वहां से पलायन करना पड़ा है। उसका कारण था Insurgency. एक्चुअल में वहां पर हमें देखने को मिला कि एक आर्म्ड कैंपेन चलाई गई है वहां पर 1980s के दौरान सिख मिलिटेंट नेशनलिस्ट के द्वारा। इस कैंपेन को नाम दिया गया खालिस्तान मूवमेंट, और इसे सबसे ज्यादा हवा अगर किसी ने दी तो वो थे पंजाब, जो पाकिस्तान के आईएसआई एंड पाकिस्तान की मिलिट्री। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस खालिस्तान मूवमेंट का जो फेस बने वो थे जरनैल सिंह भिंडरांवाले।
अब अल्टीमेटली हुआ क्या कि 1983 में, अच्छा इस मूवमेंट की जो मेन डिमांड थी वो क्या थी? इस मूवमेंट की जो मेन डिमांड थी खालिस्तान मूवमेंट की, वो थी पंजाब को भारत से अलग करके एक नया मुल्क बनाना जिसका नाम होगा खालिस्तान, इसीलिए खालिस्तान मूवमेंट इसे कहा गया। अब हुआ ये कि 1983 में जो जरनैल सिंह भिंडरावाला थे वो पंजाब के गोल्डन टेम्पल में, जो अमृतसर में गोल्डन टेम्पल है, उसमें एंटर कर जाते हैं अकाल तख्त साहिब में, और उसे फोर्टिफाई करके उसे यहाँ पर किलाबंदी करके अंदर बैठ जाते हैं। अब उन्हें वहां से निकालने के लिए उस समय की सरकार ने 1984, जून 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया। अब ऑपरेशन ब्लू स्टार जब चलाया तो ऐसे में उन्हें, क्योंकि देखिए जो अंदर लोग बैठे थे अकाल तख्त साहिब के उनके पास भी गन्स थी, और जो बाहर मिलिट्री आती है उनके पास भी गन थी, हथियार थे, टैंक्स तक अंदर जाते हैं अकाल तख्त साहिब के। तो ऐसे में जो सिख थे उनकी भावनाएं यहाँ पर आहत हुई और उन्होंने अपना बदला लेने के लिए क्या किया, उस समय की जो प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी, उनकी हत्या कर दी 31 अक्टूबर 1984 को। उनके, उन्हीं के दो जो सिख बॉडीगार्ड थे उन्होंने इनको मार दिया। अब इनकी हत्या जब हो जाती है उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि 1984 में एंटी सिख राइट्स शुरू हो जाते हैं, सिखों को मारा जाता है, सिखों को एलिमिनेट करना शुरू कर दिया जाता है। और उसके नतीजा हमें देखने को मिलता है कि पंजाब में मिलिटेंसी और ज़्यादा बढ़ जाती है। अब पंजाब का यूथ गन्स उठा लेता है, पंजाब का यूथ सरकार के खिलाफ और कड़ा हो जाता है। वहां पर ये एक बहुत बड़ा समय, एक बहुत बड़ा कारण था और एक बहुत ही ऐसा समय था जहां Communal Violence बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जो पंजाब में जो माइनॉरिटीज थी, चाहे वो हिंदू थे या फिर और थे, उनको यहाँ पर एलिमिनेट करना शुरू कर दिया जाता है, उनको मारा जाता है, बसों से उतार कर लाइन में खड़ा करके उन्हें भी मारा जाता है। सो, पंजाब की हिस्ट्री जो रही है, खास करके जो रिसेंट पिछले 30 से 40 साल की जो हिस्ट्री रही है, वो बहुत ही ज़्यादा टेंस हिस्ट्री रही है। And that is why it is said कि it is not an easy state to govern. Ultimately हुआ क्या, हुआ ये कि 1993 आते आते किसी तरह से मिलिटेंसी पर काबू पाया जाता है। इनका, इसका जो एक सबसे बड़ा श्रेय जाता है वो आईपीएस केपीएस गिल को जाता है। एक आईपीएस ऑफिसर हैं केपीएस गिल, उन्होंने यहाँ पर ऑपरेशन ब्लैक थंडर शुरू किया, जिसके तहत यहाँ पर बहुत सारे एक्शंस लिए जाते हैं और किसी न किसी तरीके से यहाँ पर मिलिटेंसी के ऊपर काबू पा लिया जाता है। तो उसमें हैवी पुलिस क्रैकडाउन भी हुआ, फैक्शनल इन फाइटिंग भी एक कारण बनता है कि ये जो मिलिटेंट्स थे आपस में लड़ते हैं, वो भी एक कारण बनता है। पब्लिक का सपोर्ट भी इन्हें खत्म हो गया और अल्टीमेटली 1993 आते आते ये काबू पा लिया गया फिनोमेना। अब सवाल उठता है कि क्या मिलिटेंसी दोबारा आ, आ रही है या खत्म हो चुकी है?
अगर हम रिसेंट तीन साल की बात करें तो मैं वो कुछ न्यूज़ क्लिपिंग्स आपके लिए लेकर आया हूँ, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से दोबारा कोशिश की जा रही है पंजाब को उस इतिहास की तरफ भेजने की जो कि एक बहुत ही दर्दनाक इतिहास पंजाब का रहा है। आप देखिए पिछले तीन साल में अगर हम 2020, 21 और 22 की ही बात करें तो आप देखते हैं कि आ, कई सारे जो यूथ हैं वो रेडिकलाइज कर दिए गए हैं, यूथ को रेडिकलाइज किया जा रहा है और हथियार उन्हें दोबारा दिए जा रहे हैं। सो आप देखिए radicalise man caught with hand grenades in Punjab, तो ये 2021 की खबर है। उसके बाद आप देखेंगे 2021 में ही टेरर अटैक होता है पठानकोट में आर्मी कंटोनमेंट में। उसके बाद देखते हैं कि Punjab police recovers tiffin bomb, ये 2021 की खबर है। Two arrested with explosives in Punjab, cop says terror attack averted. So again 2022 की ये घटना है। ये देखिए Pak backed pro Khalistan terror module busted, arrest of two man, यहां पर 2020 में भी यह घटना हुई। और हरियाणा में एक एंटी टेरर स्क्वाड बनाई जाती है, क्यों? क्योंकि अभी हमने देखा कि मई के महीने में पंजाब में इंटेलिजेंस विंग की जो बिल्डिंग है उसी पर हमला हो गया, वो भी आरपीजी से हमला हो गया। ये भी कोई छुपी हुई बात नहीं है कि पंजाब में पाकिस्तान से ड्रोन्स के द्वारा जो पंजाब का जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पर हथियार, ड्रग्स एटसेट्रा सप्लाई किया जा रहा है और रेगुलरली हो रहा है, जिसे हम रोक रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। तो दोबारा एक डर का माहौल पैदा होता जा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब हम बात करते हैं कम्युनलिज्म इन पंजाब यानी कि सांप्रदायिकता की। जैसे कि हमने कहा कि भाई 1980 से 1990 का वो दौर था जब पंजाब में मिलिटेंट मूवमेंट हमें देखने को मिलती है और यही एक दौर था जब यहाँ पर कम्युनलिज्म ने भी अपने पांव पसारे। लेकिन जैसे जैसे मिलिटेंट मूवमेंट खत्म हुई उसी के साथ साथ कम्युनलिज्म भी यहाँ पर शांत होता गया। और पिछले अगर हम 10 से 15 20 साल की बात करें तो पंजाब के लोग आपस में खुश रह रहे हैं, आपस में प्यार से सौहार्द से रह रहे हैं। हमारा जो फ्रेटर्निटी शब्द है कॉन्स्टिट्यूशन में हम वहाँ पर देख रहे हैं। लेकिन हाल ही में जो पंजाब में घटना हुई वो थोड़ी सी डराने वाली है। खैर अगर हम डेटास की बात करें तो कम्युनलिज्म वैसे होता कहाँ पर है? कम्युनलिज्म एक ऐसी धरती पर होता है जहाँ पर कम से कम दो धर्म हो या दो से अधिक धर्म हो और जहाँ पर इन धर्मों के अलग अलग धर्मों के लोगों को लगना शुरू हो जाए कि या तो हम रहेंगे या वो रहेंगे, या हमारा इंटरेस्ट पूरा होगा या उनका पूरा होगा, जहां पर ये फीलिंग खत्म हो जाए कि हम दोनों इकट्ठे ग्रो कर सकते हैं, उसको हम बोलते हैं कम्युनलिज्म। अब पंजाब की अगर बात करें तो पंजाब के रिलीजियस कॉम्पोजिशन में देखते हैं कि 58% यहाँ पर सिख हैं, 38% यहाँ पर आपको हिंदू धर्म के लोग देखने को मिलेंगे, ट्वेंटी, I mean two percent जो है यहाँ पर आपको इस्लाम के मानने वाले देखने को मिलेंगे और 2% में बाकी जो है वो जैन आ गए, बुद्धिस्ट आ गए, क्रिश्चियंस आ गए और ये सब अलग अलग धर्मों के लोग।
तो इसका मतलब रिलीजियस डाइवर्सिटी तो है, लैंग्वेज डाइवर्सिटी भी है। आप यहाँ पर देखिए 90% जो लोग हैं वो यहाँ पर पंजाबी बोल रहे हैं, यानी कि उसमें हिंदू भी आ गए, सिख भी आ गए, जैन भी आ गए, मुस्लिम्स भी आ गए, हर तरह के जो लोग हैं वो पंजाबी बोल रहे हैं। 8% हिंदी बोल रहे हैं और 2% हैं जो बाकी भाषाएं बोल रहे हैं। इसका मतलब डाइवर्सिटी है। लेकिन आप एक चीज़ जान के हैरान होंगे कि पिछले 15-20 साल में हमें कोई ऐसी कोई बड़ी घटना नहीं देखने को मिली जहां कम्युनलिज्म से जुड़े हुए कोई तार हमें देखने को मिले। इनफैक्ट हमने देखा कि 2015 में यहाँ पर बहुत बड़ी यहाँ पर घटना होती है जहाँ पर you know Punjab जो सिखों का जो रिलीजियस स्क्रिप्चर है श्री गुरु ग्रंथ साहिब, उसको यहाँ पर उन्हें यहाँ पर अपमान किया जाता है। एंड उसके बावजूद भी यहाँ पर हिंदुओं में और सिखों में या फिर और धर्म के लोगों के और सिखों का कोई यहाँ पर ऐसा कोई हमें टकराव देखने को नहीं मिलता है। तो उस समय हमें देखने को मिला कि भाई कम्युनलिज्म नहीं आता है। लेकिन हाल ही में जो घटना हुई वो चिंता का विषय बनी हुई है। जैसे कि मैंने कहा कि हाल ही में जो घटना हुई जहां पे पटियाला में हमें देखने को मिला कि दो ग्रुप आपस में भिड़े। क्यों भिड़े? एक ग्रुप जो है वो एंटी खालिस्तान डेमोन्स्ट्रेशन कर रहा था और दूसरा जो ग्रुप है वो उनसे आकर लड़ता है। सो, जैसा हमने शुरुआत में भी कहा कि भाई कम्युनलिज्म जो है वो इंडिपेंडेंट नहीं चलता है, कम्युनलिज्म चलता है hand in hand with secessionist movement in Punjab. तो ये एक बड़ा नया डर दोबारा निकलकर आता जा रहा है। सॉल्यूशन की बात करें तो आप ये समझकर चलें कि कोई भी एक यहाँ पर तरीका नहीं है जिससे इस पूरी समस्या को सॉल्व किया जाए, या कोई एक प्लेयर नहीं है जो कि इन सभी समस्याओं को सॉल्व कर दे। हम सबको मिलकर इसको सॉल्यूशन करना होगा और सबको इकट्ठे आकर, चाहे वो सरकार है चाहे वो सोसाइटी है, सबको इकट्ठे आकर इसका सॉल्यूशन करना होगा। सबसे पहले तो हमें जो हमारी ड्रग्स की समस्या है उसको एलिमिनेट करना होगा, बिकॉज ड्रग्स एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ फंडिंग है फॉर मिलिटेंसी, ड्रग्स एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ फंडिंग है फॉर गैंगस्टर्स। उसके बाद एम्पावरमेंट ऑफ यूथ, हमारा जो यूथ है, हमारे जो यूथ हैं उनको यहाँ पर हमें स्किल्स देनी होंगी, उन्हें पढ़ाना लिखाना अच्छा होगा, उन्हें एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज़ देनी होंगी, साथ में उन्हें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ देनी होंगी, उन्हें चाहे नई इंडस्ट्रीज़ की तरफ उन्हें भेजना होगा या फिर बिजनेस उनके खुद के खड़े हों, ऐसा उन्हें करना होगा। और मीडिया को भी रेगुलेट करने की ज़रूरत है, वो सेल्फ रेगुलेट मीडिया खुद को करे ज़्यादा बेहतर है। सोसाइटी को भी यहाँ पर ऐसे सॉन्ग्स को, ऐसी मूवीज़ को रिजेक्ट करना चाहिए जो कि gun culture, drugs culture, gangs culture को प्रमोट करते हों। साथ ही में स्ट्रिंजेंट एप्लीकेशन ऑफ लॉ, तो जो हमारी कानून व्यवस्था चरमरा रही है वहाँ पर पुलिस को और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट होने की ज़रूरत है, पुलिस रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, और सबसे बड़ी ज़रूरत है पॉलिटिकल विल की। जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं जिन्हें हमने भेजा था सुधारने के लिए, जो हमारी परेशानियां हैं उन्हें ठीक करने के लिए, उनकी विल होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या पंजाब वाकई में एक फेलिंग स्टेट की तरफ बढ़ता जा रहा है या आपको अभी भी कोई इसमें होप नज़र आती है? मुझे नज़र आती है। मैं आपसे आपके विचार जानना चाहूँगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.